नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार बताएंगे कि स्त्री की कौन सी एक चीज लेने से पूरा परिवार हो जाता है करोड़पति और वो जीवन में बहुत जल्दी सफलता प्राप्त कर लेता है। तो दोस्तों, कौन सी है वो चीज, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन दोस्तों, उससे पहले हम आपको एक जरूरी और महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहेंगे। दोस्तों, अगर जिस महिला के ये तीन अंग बड़े होते हैं तो वहां पर बर्बादी निश्चित तौर पर आती है, यहां तक कि महाभारत तक छिड़ जाती है। पुरानी मान्यताओं के अनुसार ऐसी महिला सैकड़ों गांव को बर्बाद कर सकती है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम महिलाओं के जिन अंगों के बारे में बताने वाले हैं उनके बारे में आप भी जानकर चौंक जाओगे। पुरानी मान्यताओं के अनुसार अगर जिस महिला में या आपके आस पड़ोस में इस तरह की महिला दिखाई देती है तो आपको तुरंत समझ लेना चाहिए कि आपके साथ कुछ भी हो सकता है। मिली जानकारी के अनुसार महिलाओं के ये तीन अंग बड़े होने से चिंता का विषय माना जाता है। आपको बता दें, सामुद्रिक शास्त्र में महिलाओं का रंग और उनकी बनावट के बारे में संपूर्ण जानकारी भी मिलती है। ऐसे में उनका स्वभाव और चरित्र देखकर उस महिला का व्यक्तित्व और स्वभाव का पता लगाया जा सकता है। ऐसे में हम यह जानते हैं कि महिलाओं में वो तीन अंग सबसे बड़े कौन से हैं जिनके कारण महाभारत तक हो जाती है और हो जाते हैं सैकड़ों गांव तबाह बर्बाद। तो चलिए जानते हैं उन्हीं खास अंगों के बारे में। दोस्तों, नंबर एक है महिलाओं के बड़े बड़े स्तन। अगर जिस महिला के बड़े बड़े स्तन होते हैं तो यह भी शुभ लक्षण नहीं होता। पुरानी मान्यताओं के अनुसार ऐसी महिला भले ही मन से पवित्र हो, लेकिन दूसरे की नजरों में इन्हें गलत नजरिए से देखा जाता है। लेकिन दूसरों की नजरों में इन्हें लोग गलत नजरिए से देखते हैं। कई पुरुष तो ऐसी महिलाओं को वासना की दृष्टि से देखते हैं, जो कि अच्छा नहीं होता। अगर हम डॉक्टर्स की माने तो महिलाओं के बड़े बड़े स्तन होना किसी बड़ी बीमारी होने की शिकायत हो सकता है। और दोस्तों, नंबर दो है खूबसूरत घना और लंबा बाल। शास्त्रों के अनुसार जिस महिला का बाल अगर कमर से नीचे जाता हो तो यह भी शुभ लक्षण नहीं होता। ऐसी महिला नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित कर सकती है।
जिस महिला के कमर से नीचे घने और लंबे बाल होते हैं तो उन्हें कई सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं पुरुष भी ऐसी महिला पर आकर्षित होते हैं। और अगर ज्योतिष शास्त्र की बात करें तो कमर से नीचे बाल होना आपकी बर्बादी का कारण बनता है, इसीलिए कमर से नीचे बाल नहीं होना चाहिए। और दोस्तों नंबर तीन है ज्यादा खूबसूरती। किसी भी महिला का खूबसूरत होना लाजमी है। दुनिया में हर महिला ईश्वर से ये कामना करती है कि काश मैं भी खूबसूरत होती, लेकिन क्या आप जानते हैं महिला का हद से ज्यादा खूबसूरत होना भी अच्छा नहीं माना जाता। महिला की खूबसूरती और उसका चाल चलन सैकड़ों गांव बर्बाद कर सकता है और यह वारदात हो भी चुकी है। इसीलिए महिलाओं का ज्यादा खूबसूरत होना भी खतरनाक माना जाता है। इतिहास गवाह है, महिलाओं की खूबसूरती के कारण बहुत सारे युद्ध भी हुए हैं। अब दोस्तों आइए जानते हैं कि महिला से कौन सी एक चीज लेने से पूरा घर हो जाता है सफल। दोस्तों हमारे हिंदू शास्त्रों में महिलाओं को पूज्य माना गया है और देवी का दर्जा प्राप्त है। यही वजह है दोस्तों कि हमारे यहाँ केरल जैसे राज्यों में महिलाओं की पूजा की जाती है। इसी के साथ साथ दोस्तों हमारे शास्त्रों में यह साफ तौर पर बताया गया है कि जो व्यक्ति सुबह उठते ही अपनी माँ के चरणों को स्पर्श करता है तो उस समय धन का एक ऐसा संजोग बनता है जो पूरे घर को मालामाल बना देता है। दोस्तों माँ के हाथों से निकलने वाली अच्छे ऊर्जा आपकी किस्मत चमका देती है और जितने भी लोग घर में होते हैं उन सब की किस्मत चमक जाती है। इसीलिए दोस्तों हो सके तो सुबह उठते ही माँ के चरणों को स्पर्श करना बिल्कुल भी मत भूलना। जिन घरों में माँ के चरणों को स्पर्श किया जाता है ऐसे घरों पर सदैव देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और ऐसे घर स्वर्ग के समान माने जाते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक था। हम आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोज के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।